अब खबरे बिस्तार से नौकरी दिलाने का जांसा देखकर एक तरजन लोगों से 51 लाक रुपे हड़कर दोखा दड़ी करने वाली एक शातिर महला को हमेर पर पुलिस ने सिमला से दोबोचने में कामयावी हासिल की दोखा दड़ी में पकड़ी गई महला सपना रानी को हमेर पर कोट में पेश किया गया, जہां पर कोट ने तीन दिन का पुलिस रुमान भी दिया है, पिछले के मा से ये महला पुलिस के रडार पर चल रही थी और इसकी तलाश भी जगा-जगा की जा रही थी नौकरी दिलाने का जांसा देखर एक दर्जल लोगों से 51 लाक रुपे हरप कर दोखा दड़ी करने वाले एक शातिर महला को हमिरपुर पुलिस ने शिमला से दबोचन में काम्याबी हासिल की है दोखा दड़ी में पकड़ी गई महला सपना रानी को हमिरपुर कोट में पेश किया गया जहां पर कोट ने तीन दिन का पुलिस त्रमांट दिया है बता दे एक हमिरपूर के साध ब्रोहा जगह पर कार्यालिया बराकर लोगों से दोखादड़ी के मामलों को अठांब देती रही है और अपने रिफ्तधारों से भी लाखों रुपे एंटे हैं लाखों रुपे के इस बड़ी दोखादड़ी के मामले में महला के साथ हीमाचिल के अलावा कानपूर से भी लोग जुड़े हुए हैं पिछले कई माह से ये महला पुलिस के रडार पर चल रही थी और उसकी तलाश भी जगा जगा की जा रही थी पुलिस ने बोरज इलाके के डाडू गाम से संबंद रखने वली सपना रानी को सिमला से गिरिफतार किया है और उसे पुछतास करके जानकरियां हासिल कर रही है सपना ने करीब एक दरचल लोगों को बैंक में सरकारी नौकरी दिलाने का जासा दिया था पैसे देने के बाब जूत जब लोगों को काफिस में तक नौकरी नहीं मिले और नौकरी से जुड़ी कोई भी जानकरी उन्हें बार बार संपर्क करने पर भी नहीं मिली तो उन्ह शक हुआ इसे लेकर रोविंदर कुमार ने 8 अगस्त 2019 को बोरज थाने में सपना राने के खिलाब दोखा दड़ी का मामला दरच करवाया इसके बाद पुलिस इस मामले की जाच में लगी हुई थी सपना ने सरकारी नाकरी दिलाले को लेकर लोगों की वीच जूट का ऐसा जाल भुना था कि कई लोग उसके जासे में आ गए और उन्होंने उसे लाकर रुपे दे डाले किसी को भी उस पर शक्त ना हो इसको लेकर सपना ने कई लोगों को जाली नुक्ती पत्र भी दे दिये लेकिन जब इन निक्ति पत्रों को सबंदित लोगों ने जांच किया तो पाया कि ये सबी फरजी थे, उनके साथ बहुत बड़ी ठगी की गई थी, इन जाली निक्ति पत्रों को भी पुलिस ने अपने कबजे में ले लिया और अब सपना के शिमला में गिर्फतार होने के बा जाले महला कानपूर से घुमती हुई, शिमला पहुंची थी, उन्होंने बताया कि महला से कड़ी पुछताच की जा रही है और अभी तक 51 लाख रुपे की दो ख़ड़ी महला ने करीव एक तजन लोगों से की है कुछ पैसे लिये थे, उसके बाद हमको कुछ और डिटेल्स जब मिलने लगी, जब हम ढूबने, इन्वेस्टिकेशन करने लगे तो उसके बाद हमको उसमें और जानकारी मिली, और इन्वेस्टिकेशन के दौरान अभी तक वहां लगभग अल्मोस्ट 51 लाख रुपीज क किया शिमला से, जो की डाडू गाओं की रहने वाली हैं, और उनकी इसमें मिली बहगत पाई जा रही है, क्योंकि वो इन अपने जानने वालों को फोन करके नौकरी MNC's में, बड़ी-बड़ी कंपनियों में नौकरी दिलवाने की बात करती थी, और जिन लोगों ने उनके पुलिस रिमांड पर हैं, और हमको ये लग रहा है कि इसमें और लोगों का भी मिली बहगत पाई जा रही है, इन्वेस्टिकेशन इसमें अभी जा रही है, हमें उमीद है कि हम बाकी जो इनके कल्प्रेट्स हैं, बाकी जो लोग इनके साथ थे इस काम में, उनको भी हम जल अरेस्ट कर पाएंगे